नमस्कार और स्वागत है आप सभी महत्वाकांक्षी छात्रों एवं अन्य दर्शकों का ग्रोथ पॉइंट UPSC के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर प्रतिदिन प्रदर्शित होने वाली इस संशोधित संपादकीय विश्लेषण की चर्चा में, जो अपने आप में चाहे वो संधि सेवा हो चाहे वो अन्य प्रतियोगिता परीक्षा हो, उनके लिए बहुत ही उपयोगी है। मैं हूं आपके साथ ध्रुव जानी। आज दो मीडिया रिपोर्ट के बारे में बात करनी है। आज के दिन यानी कि 13 अगस्त को दो मीडिया रिपोर्टों के बारे में देखेंगे। दोनों ही अपने आप में परीक्षा दृष्टि से महत्वपूर्ण है, साथ ही में सामान्य समझ को बनाने के लिए भी महत्वपूर्ण है। जैसे आपको दृश्यमान है दोनों ही। सबसे प्रथम जो मीडिया रिपोर्ट है वो TOI की कर्टसी से मिला है, यानी कि Times of India, और जो दूसरा रिपोर्ट है वो हमें Indian Express की कर्टसी से मिला है। पहला रिपोर्ट कहता है कि highest case of sickle cell anaemia, यानी कि जो दरांती कोष का जी कोष की जो बीमारी है, जो कि अपने आप में जो है खून से संबंधित बीमारी, एक प्रकार का एनीमिया है, जो गुजरात के tribal population में सबसे ज़्यादा है पूरे भारत में। तो ये एक चेतावनी रूप मीडिया रिपोर्ट है, इसको देखेंगे और फिलहाल क्या परिस्थिति है उसको भी समझने का प्रयास करेंगे। और साथ ही में जो कोई स्टैटिक तत्व अगर कोई यहाँ निकलता है तो उनको भी देखेंगे, जैसे tribal population हो या उनका डेमोग्राफिक डिस्ट्रीब्यूशन हो या इत्यादि कोई भी चीज़। Then after दूसरा जो बिंदु है वो GSLV F10 satellite launch failed. बीते कल इसरो के द्वारा एक लॉन्च जो है वो जो है अरेंज किया गया था, satellite launch, जो कि जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट का था, मगर यहाँ ये पूरा का पूरा जो अटेम्प्ट है वो विफल होता दिख रहा है। विफल होने के कारणों को तपासेंगे, साथ ही में GSLV programme के बारे में भी देखेंगे और GSLV F10 के द्वारा जो satellite launch होने वाला था, जिसे अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट कहते हैं, संक्षिप्त में उसे EOS कहते हैं, तो उसके बारे में भी देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। परीक्षा दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है क्योंकि अपने आप में indigenization and development of space technology है, साथ ही में स्पेस एक्सप्लोरेशन यानी कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी का बहुत ही महत्वपूर्ण ये टॉपिक रहेगा। तो दोनों की चर्चा अब शुरू करेंगे, दोनों को कार्यसूची के तहत देखेंगे। प्रथम बिंदु के लिए कार्यसूची मेरे पास तैयार है, जैसे आपको दृश्यमान है, चार बिंदु में यह पूरा मुद्दा हमें देखना है। यह मुद्दा कहता है कि highest case of sickle cell anaemia in Gujarat tribal population. Gujarat की जो जनजातीय आबादी है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा दरांती कोष की बीमारियां जो है वो देखने को मिली पूरे भारत भर में। तो ये एक अपने आप में महत्वपूर्ण समाचार है। चार बिंदु के तहत यह पूरा मुद्दा समझना है। सबसे प्रथम चर्चा में क्यों है, यानी कि why news, then after we are going to see about media report, then after about sickle cell anaemia disease, उसके बाद about tribal population in country and Gujarat को भी हम लोग देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। प्लस अगर जो आप कवर देख रहे हैं, ठीक है, sickle cell disorders in India, तो ये जो पूरा स्ट्रेच है ये पूरा स्ट्रेच बहुत ही प्रभावित है, आप देख सकते हो। ठीक है, पूरे भारत में जो मध्य भारत का जो स्ट्रेच है, जो कि वेस्ट से ईस्ट तक जो है लॉन्ग है, यहाँ पूरा का पूरा जो सिकल सेल है वो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में कॉन्सेंट्रेटेड है। यहाँ की जो tribal आबादी है वहाँ सिकल सेल उनमें यह बीमारी जो है वो देखने को मिलती है। देखेंगे सारी चीज़ें और कार्यसूची के तहत एक एक मुद्दे को हम लोग उठाएँगे। सबसे प्रथम wide news, Gujarat has India highest sickle cell anaemia diseased tribal population. Yes, यहाँ से समाचार का जन्म हुआ है। गुजरात में भारत के सबसे ज़्यादा सिकल सेल जो tribal डिजीजेज है या tribal केसेस है वो यहाँ अपने आप में गुजरात में देखने को मिलते हैं। और दूसरा बिंदु कहता है कि state yet to receive fund from central government tribal affairs ministry. और यहाँ यह बात जो है इसका उद्भव यहीं से हुआ क्योंकि गुजरात सरकार नाराज है केंद्र सरकार से, और गुजरात सरकार का पक्ष ये है कि इतने ज़्यादा मामले होने के बावजूद भी गुजरात में इस मामले का प्रबंधन करने के लिए या इस बीमारी का प्रबंधन करने के लिए सेंटर के द्वारा कोई आर्थिक सहायता अभी तक तो दी नहीं गई है या मिली नहीं है। तो यहाँ से ये पूरा, पूरी जो चर्चा है वो उठती है। और ऐसे बीमारियों को ख़त्म करने के लिए इनका अच्छा प्रबंधन करना ज़रूरी है, ट्रैकिंग, टेस्टिंग, ट्रीटमेंट करना ही ज़रूरी है। साथ ही में जो प्रिवेंटिव मेजर्स है वो उठाना चाहिए, अवेयरनेस क्रिएट करने की ज़रूरत है और यह सारी चीज़ों के लिए यहाँ फंडिंग चाहिए जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा आज दिन तक गुजरात को नहीं मिला गया। तो ये बात रही वाई न्यूज़ की चर्चा में क्यों है। अब मीडिया रिपोर्ट के बारे में देखें तो कई सारे बिंदु हमें देखने मीडिया रिपोर्ट में, क्योंकि अपने आप में यह जो रिपोर्ट्स होते हैं वो थोड़े उपयोगी साबित होते हैं परीक्षा की दृष्टि से, क्योंकि मैं बार बार बता रहा हूँ कि जो न्यूज़पेपर्स होते हैं वो बहुत ही पावरफुल होते हैं और वे एक पावर हाउस होते हैं करंट अफेयर्स के जो है कंटेंट का। तो आप उसे बहुत ही थरली पढ़िए। जो महत्वपूर्ण समाचार है, चाहे वो प्रादेशिक स्तर के हो, चाहे वो राष्ट्रीय स्तर के हो, चाहे वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हो, उसे आप अच्छे से डिटेल में पढ़े तो आपका जो, जो जीएस है या आपका जो करंट अफेयर है वो वहाँ से 80 से 85 फीसदी वहाँ से तैयार हो जाएगा। तो वैसे ही एक ऐसे मीडिया रिपोर्ट के बारे में हमें यहाँ देखना है। काफ़ी सारे बिंदु में यह रिपोर्ट को हमने विभाजित कर दिया और यहाँ से जो महत्वपूर्ण बिंदु है उनके बारे में ही अब हमें बात करनी है। सबसे प्रथम बिंदु कहता है कि information revealed in Lok Sabha by Minister of State of Tribal Affairs Renuka Singh Saruta in response to question. Yes, uh, she is a Minister of State for Union Ministry of Tribal Affairs और उनके द्वारा जब उन्हें प्रश्न पूछे गए तो उन प्रश्नों के उत्तर में यहाँ जो है माननीय मंत्री श्री ने हमें कुछ माहिती दी है जो हमें थोड़ी उपयोगी साबित होगी। देखेंगे आगे माहिती इसी मीडिया रिपोर्ट में। She stated that the states with low number of cases than Gujarat has received economic assistance from center. Yes, जब यह प्रश्न पूछा गया कि भाई गुजरात में इतने सारे मामले होने के बावजूद, गुजरात में पूरे देश में सबसे ज़्यादा मामले होने के बावजूद भी क्यों जो सेंटर है, क्यों जो केंद्र है वो गुजरात को आर्थिक सहायता नहीं दे रहा है। तो उसी के उत्तर देते हुए यहाँ माननीय मंत्री जी ने बताया कि ऐसा नहीं है कि गुजरात को पैसे नहीं दिए जा रहे हैं, बल्कि जहाँ जहाँ गुजरात से कम मामले देखे गए हैं सिकल सेल के, वहीं पर भी हमने पैसे जो है उनको, उन राज्यों को भी हमने दिए हैं। तो ऐसा कैसे हो सकता है कि हम गुजरात को पैसे ना दे, ऐसा पक्ष उन्होंने रखा। और एक उन्होंने अंदाजा दिया कि भाई approximately 60 crore rupees have been released, 60 crore रुपए जो है वो लगभग लगभग रिलीज किए गए हैं इसी जो है टास्क के लिए, यही सिकल सेल को एक प्रकार से कंट्रोल करने के लिए, उसे मैनेज करने के लिए। उसके बाद states like Himachal Pradesh, Nagaland, Tripura and Uttar Pradesh do not have sickle cell anaemia cases and yet they have received 4.21 crore. Yes, माननीय मंत्री जी ने बताया कि भाई जो हिमाचल प्रदेश है, जो नागालैंड है, जो त्रिपुरा है, उत्तर प्रदेश है, ये ऐसा प्रदेश है जहाँ की tribal population में सिकल सेल के मामले कम है गुजरात से, मगर फिर भी उनको अप्रोक्सीमेटली इतने जो है करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। यह एक संयुक्त आवंटन है, मगर फिर भी यहाँ इनको आवंटित किए गए हैं, तो गुजरात के लिए हम क्यों आवंटित ना करें, ऐसा उनका पक्ष यहाँ रहा था। उसके बाद minister further states that more than 86.4 lakh tribal people in Gujarat have been screened in collaboration with ICMR and Department of Biotechnology. Yes, Department of Biotechnology which works under Department of Science and Technology. ठीक है, यहाँ मंत्री ने आगे हमें बताया कि भाई कोई मना नहीं कर सकता कि गुजरात को किसी भी प्रकार का, किसी भी प्रकार की सहायता नहीं मिली या कोई प्रकार का असिस्टेंस नहीं मिला है, क्योंकि यहाँ ये जो तथ्य है वो ऐसा कहता है कि सेंटर का भरपूर सपोर्ट है और उसी सपोर्ट के कारण आज दिन तक लगभग लगभग छियासी लाख tribal population, जो जनजातीय, जो प्रजाति है, जो आबादी है, उनको स्क्रीनिंग, उनका टेस्टिंग किया गया। ठीक है, इन कोलैबोरेशन विथ ICMR यानी कि Indian Council of Medical Research, Research and Department of Biotechnology. तो ये दोनों के संयुक्त प्रयास है, दोनों ही सेंट्रल गवर्नमेंट के तहत है। तो ऐसा बोलना यहाँ उचित नहीं है, ऐसा यहाँ माननीय मंत्री का भाव है, ऐसा हमें यहाँ प्रतीत होता है। Then after in this screening of 86 lakh people, 29,266 people found to be suffering from disease more than, uh, suffering from disease. Yes, इतने लोगों को कंफर्म यह बीमारी है ऐसा तय हो गया यह स्क्रीनिंग और टेस्टिंग में। और अन्य जो 7.2 लाख लोग हैं उनको, उनमें जो है वो ट्रेट जो है पाया गया। देखिए, sickle cell anaemia एक मेन स्ट्रीम डिजीज होता है, दूसरा होता है उसका ट्रेट। Sickle cell anaemia जो होता है वो संपूर्ण रूप से जो है कार्य करता है, यानी कि उसकी इंटेंसिटी ज़्यादा होती है। वहीं जो ट्रेट होते हैं वे मॉडरेट होते हैं, ये हमें याद रखना है, मॉडरेट। या किसी भी व्यक्ति में अगर एक ही नंग, एक ही पीस सिकल सेल पाया गया हो, तो उसे ट्रेट कहा था, कहा जाता है या कहते हैं, ठीक है। मगर अगर ज़्यादा, एक से ज़्यादा सिकल सेल पाए गए हो किसी भी व्यक्ति के खून में टेस्ट के दौरान, तो उसे जो है मात्र और मात्र सिकल सेल डिजीज ही कहा जाता है, जो कि मेन स्ट्रीम है। मगर एक होता है एक मॉडरेट, जो कि अपने आप में थोड़ा सा मंद है, थोड़ा सा जो है कम प्रभावक है, उसे वन सिकल सेल डिजीज भी कहते हैं, उसे सिकल सेल ट्रेट भी कहा जाता है। तो तकरीबन सात दशमलव दो लाख लोगों में ट्रेट पाए गए, जो कि आगे चलकर आगे के समय में फर्दर मेन स्ट्रीम जो है सिकल डिजीज में डेवलप हो सकते हैं। तो ये भी एक संभावना है और ये सारी चीज़ें जो सेंटर के असिस्टेंस से टेस्टिंग हो रहा है उससे हमें पता चली है, ऐसा यहाँ मंत्री ने लोकसभा में कहा। Then after minister also informed project has been given to National Tribal Research Institution for mapping sickle cell anemia. Yes, National Tribal Research Institute को भी यहाँ इन्वॉल्व किया गया है केंद्र सरकार के द्वारा, और उनको भी इस पूरे मुद्दे में एक प्रकार से अध्ययन करने का एक टा, टास्क या एक कार्य उनको सौंपा गया है, ऐसा यहाँ हमें जानने को मिला है माननीय मंत्री श्री के द्वारा। Then after state started its own sickle cell anemia control. ये गुजरात की बात है। Gujarat has started its own sickle cell anemia control program in 2006. यह महत्वपूर्ण माहिती है in five district of South Gujarat, क्योंकि जो tribal population साउदर्न गुजरात में है वही अपना आप में सिकल सेल की जो है सिकल सेल के शिकार बनते हैं। तो जो इनिशियल फोकस जो दिया गया वो अपने आप में साउथ गुजरात के पाँच या छः जिले को दिया गया, जहाँ सबसे ज़्यादा सिकल सेल के मामले पाया जाता है। और ये प्रोजेक्ट सरकार ने, राज्य सरकार ने अपना आप शुरू किया था 2006 में। ये माहिती महत्वपूर्ण है। उसके बाद later Gujarat sickle cell anaemia control society was formed. Yes, सबसे प्रथम हमने यह प्रोग्राम शुरू किया इसको कंट्रोल करने का राज्य स्तर पर। फिर बाद में यह बीमारी को नियंत्रित करने के लिए एक सोसाइटी का फॉर्मेशन किया गया है, उसकी स्थापना की गई, which is called sickle cell anaemia control society. And state government even requested the union ministry of health and family welfare to launch a national sickle cell anaemia control programme. Yes, हमने राज्य स्तर पर तो कर दिया, मगर भारतीय सरकार को, राज्य सरकार ने यानी कि गुजरात सरकार ने यह अनुरोध किया है, रिक्वेस्ट की है कि भाई आप अगर हो सके तो नेशनल लेवल पर, राष्ट्रीय स्तर पर सिकल सेल कंट्रोल प्रोग्राम की शुरुआत कीजिए, जो अपने आप में थोड़ी असरकारक रहेगी और हम इस सिकल सेल के इस जो है फैलावे को हम लोग कम कर पाएंगे, नियंत्रित कर पाएंगे। तो यहाँ यह सारी कुछ चीज़ें हैं जो कि हमें मीडिया रिपोर्ट से जानने मिली। अब दूसरी चीज़ देखें, दूसरा बिंदु देखें तो हमें सिकल सेल एनीमिया के बारे में समझना है। देखिए, सबसे प्रथम तो इसे सिकल क्यों जा, कहा जाता है? सिकल यानी कि दरांती।
ठीक है, तो जो कोश होता है, जो रक्त कोश होता है, वो अपने आप में यह रूप धारण कर लेता है दरांती का, जैसे यहाँ आपको दृश्यमान है। ठीक है, जो बहुत ही हानिकारक है ब्लड फ्लो के लिए, ब्लड फ्लो को कम करता है और इवेंचुअली व्यक्ति जो है उसकी मृत्यु भी हो सकती है। तो देखेंगे और टेक्निकली कुछ चीज़ें जो है जो कि इस डिजीज़ के बारे में, बीमारी के बारे में हमें समझनी है, वो देखते चलेंगे। It is a hereditary blood abnormality. Hereditary यानी कि यह आनुवंशिक है, पीढ़ी दर पीढ़ी यह बीमारी जो है वो आगे जाएगी, आनुवंशिक। Blood abnormality predominantly seen among the tribal communities in the country. Yes, और जो जनजाति है, जो अनुसूचित जनजाति है, उनमें इनके मामले सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं पूरे भारत में। उसके बाद देखें तो sickle cell anaemia. देखिए एनीमिया है यानी कि आपको समझ लेना है कि यह जो बीमारी है वो रक्त या खून के साथ जुड़ी हुई है, रक्त या खून के साथ यह बीमारी जुड़ी हुई है। The disease occurs due to inherited abnormal hemoglobin gene which produces HbS यानी कि HB sickle. देखिए इसका नाम जो है वो इसके आकार के ऊपर रखा गया है। ये देखिए मैच्योर्ड है, नॉर्मल हेमोग्लोबिन है, नॉर्मल एडल्ट हेमोग्लोबिन है, वहीं ये इसका सिकल स्वरूप है और इसीलिए इसे सिकल सेल कहते हैं। जब जो रक्तकण है जो वो अपना स्वरूप बदल देगा, नॉर्मल एडल्ट में से सिकल बन जाएगा, छोटा बन जाएगा, वामन बन जाएगा, तो उसे सिकल सेल कहा जाता है। और वो जो है बहुत ही इंटरप्टिव है, बहुत ही डिसरप्टिव है हमारे ब्लड सर्कुलेशन के लिए, और ये एक प्रकार की आनुवंशिक बीमारी है। उसके बाद देखें तो normal human RBC carries adult haemoglobin which is HbA. ये थोड़ी माहिती महत्वपूर्ण है, ठीक है, which helps in transportation of oxygen in the body. ये हमें सबको मालूम है आरबीसी में जो हेमोग्लोबिन होता है वो हमारे सर्कुलेशन के लिए जिम्मेदार है, ब्लड सर्कुलेशन के लिए पूरे हमारे शरीर में। तो अब यह जो एच बी ए है, जो एडल्ट है, वो यहाँ एडल्ट मिटकर बन जाएगा एस, और जब वो एस बनेगा तो जो पूरा इक्वेशन है वो ऐसा रहेगा एच बी एस, और जब एच बी एस बनेगा तब हम कह सकते हैं कि वो व्यक्ति सिकल सेल की बीमारी का शिकार बना है। तो ये पूरी जो है इसकी मोडस ऑपरेंडी है। उसके बाद among the sickle cell cases देखिए, जिन लोगों में यह बीमारी है उनमें क्या होता है, after transporting oxygen to the tissues, जब ब्लड में हेमोग्लोबिन ने टिश्यूज तक ऑक्सीजन पहुंचा दिया पूरे शरीर में, then RBA will convert into half moon, यानी कि sickle shaped because of HbS. क्योंकि इनमें एचबीएस मौजूद है तो इसलिए जब ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन, अ, जो है एक बार पूरा हो जाएगा हार्ट से टिश्यू तक का, तब अपने आप में आरबीसी जो है वो अपना रूप जो है वो ऐसा हाफ मून शेप्ड कर देंगे या सिकल शेप्ड कर देंगे, जो कि अपने आप में थोड़ा हानिकारक है और इसलिए इसे एचबीएस कहते हैं और इसीलिए इसे सिकल सेल बीमारी कहते हैं। This sickle shaped RBC get trapped into narrow blood vessels and blood flow slows down. जो ब्लड वेसल्स होते हैं उसमें ये फंस जाते हैं और इसी के कारण जो ब्लड फ्लो है उसमें बहुत ही इंटरप्शंस आते हैं, उसमें डिस्ट्रप्शंस आते हैं, which eventually leads to death. ठीक है, तो ये कुछ बात रही sickle cell anaemia बीमारी के बारे में, जो स्टैटिक में भी हमें काम आ सकती है, हमारे मेंस में एवं हमारे प्रीलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमें काम आती है। और इंटरव्यू में तो ऐसे बेसिक प्रश्न जो है वो कई सारी बार पूछ लेते हैं, कई सारी बार तथ्यात्मक माहितियों के ऊपर भी जो इंटरव्यूअर पैनल होती है उनका भार रहता है, वे दबाव देते हैं तथ्यात्मक माहितियों के ऊपर। तो यहाँ से यह सारी चीज़ें हमें याद रखनी होगी। देन आफ्टर हमें समझना है about tribal population in India, Bharat में क्या हाल है जनजातीय का, जनजातीय आबादी का। दो numerically a small minority represents enormous diversity of group. Yes, अगर आंकड़ों की बात करें, संख्या की, तो बहुत ही लघुमती में है आज जो जनजातीय प्रजाति है वो भारत में। मगर अगर डाइवर्सिटी की बात करें, अगर विविधता की बात करें, तो they do have a large diversity in themselves. Then after, Indian constitution does not provide proper definition of tribes, but article 342, but under article 342 they are scheduled. Yes, यहाँ कोई डेफिनेशन की बात नहीं की गई, मगर एक सूची दी गई है अंडर आर्टिकल 342, जिनके तहत जो ट्राइब्स है उनको कुछ सरकारी लाभ, जैसे आरक्षण हो, जैसे सरकारी योजनाएं हो, वो मिल सकता है। तो एक प्रकार से यहाँ सूची हमें दी गई है कॉन्स्टिट्यूशन में, मगर परिभाषा हमें यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन में मिलती नहीं है। ये बात भी हमें गौर करनी है that our constitution does not provide any definition या any proper definition for scheduled tribes. अब as per census 1931 STs are termed as backward tribes. Yes, एक डेफिनेशन यहाँ 1931 के सेंसस ने दी है, उन्नीस सौ इकतीस की जनगणना ने हमें दी है। वो कहती है कि STs are termed as a backward tribes living in the excluded and partially excluded areas. यह एक प्रकार की ऐसी पिछड़ी प्रजाति है, पिछड़ी जाति है, जो कि अपना आप में जो एक्सक्लूडेड एरियाज होते हैं या पार्शियली एक्सक्लूडेड एरियाज होते हैं वहां रहती है। ठीक है, तो यह एक प्रकार का उनका जो डिस्क्रिमिनेशन है, जो उनकी जो आइडेंटिटी है वो बेस्ड ऑन ड्वेलिंग है।
based on their dwelling. तो इस हिसाब से जो प्रजाति अगर कोई शहरी विस्तार में रहती है तो उनको, अ, अनुसूचित जनजाति नहीं माना जाएगा। ठीक है, तो इतनी सारी रिलेवेंट नहीं है, मगर एक बार जो परिभाषा देने की ट्राई की गई थी वो ट्राई हमने यहाँ आपके सामने रख दी है, जो कि सेंसस 1931 में की गई थी। और, अ, इसका जो आधार था वो था ड्वेलिंग, यानी कि उनका घर कहाँ है, कौन से क्षेत्र में है, कौन से विस्तार में है। Then majority of scheduled tribes concentration, uh, is concentrated in 9 states of a central, western belt and eastern belt. Yes, तो ये 9 राज्य है जो कि अधिकांश, अ, जनजातीय प्रजाति है उनकी आबादी रखते हैं। उनके नाम भी हमारे सामने है, नेमली उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, झारखंड, महाराष्ट्र, राजस्थान, आंध्र प्रदेश एंड वेस्ट बंगाल। ठीक है, तो ये कुछ उत्तर के, मध्य भारत के एवं पश्चिम भारत के कुछ राज्य है जहां tribal पॉपुलेशंस हमें अच्छी तरीके से पाई जाती है, tribal पॉपुलेशंस जहां कॉन्सेंट्रेटेड है। Scheduled tribes comprise of 8.6% of total population as per census 2011. Yes, ये तथ्यात्मक माहिती है और आमतौर पे प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसी माहितियों का रिलेवेंस रहता है। आठ दशमलव छह फीसद पूरी आबादी के मात्र और मात्र शेड्यूल्ड ट्राइब्स है। तो अगर आंकड़ों की दृष्टि से देखें तो वे बहुत ही कम है, मगर जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आप डाइवर्सिटी की दृष्टि से देखें, विविधता की दृष्टि से, तो इनमें विशाल विविधता समाहित है। There are about 550 tribes in India. Yes, ठीक है, अगर कुल संख्या की बात करें तो लगभग लगभग 500 से 50 अधिक ट्राइब्स भारत में, अ, जो है देखने को हमें मिलती है। Then after about 12% inhabit in north eastern region, बारह फीसद हमारे जो ट्राइब्स है तो कुल ट्राइब्स के यानी कि आठ दशमलव छः फीसद के बारह फीसद नॉर्थ ईस्ट में। Then after about 5% in southern region, southern region and about 3% in northern region. So this is how the tribes are distributed. ठीक है, ये इनकी, अ, जो है एक प्रकार से उनका डिस्ट्रीब्यूशन है और ये भी हमें यहाँ माहितियाँ याद रखनी है। 5% in southern and 3% in northern, जो यहाँ माइंड मैप के रूप में मैंने लिखा है। ठीक है, तो ये कुछ माहितियाँ थी जो कि हमें भारत के संदर्भ में अनुसूचित प्रजाति की जो आबादी है वो देखनी थी। अब about tribal population in Gujarat की बात करें तो दो तीन बिंदु देखने हैं। सबसे प्रथम बिंदु कहता है कि as per census 2011 scheduled tribes population in Gujarat was 14.75%, 14.75% यानी कि अगर गुजरात की आबादी 100 है तो 100 में से 14 या 15 लोग तो अनुसूचित जनजाति ही है, अनुसूचित जनजाति ही है। तो ये बात हमें यहाँ याद रखनी है। अप्रोक्स 90 लाख, अगर काउंट की बात करें तो 90 लाख के करीब आदिवासी भारत में बसते हैं, या आई मीन गुजरात में बसते हैं, सॉरी। 8.1% of ST population of the country, yes. और पूरे कंट्री के तुलना में देखें तो भारत में गुजरात में आठ दशमलव एक फीसद जो प्रजाति है tribal population की पूरे भारत की, वो अकेले गुजरात में बसती है। तो गुजरात का ये शेयर है in the entire tribal population of country. 11 major tribes are inhabited in Gujarat, yes. 11 मुख्य प्रजातियां अनुसूचित जनजाति की गुजरात में रहती है, जिनमें सबसे प्रथम है भील, ठीक है, और उनकी आबादी 47.89% है, यानी कि they are in majority. फिर उसके बाद दुबला आदिवासी है जो कि 7.2% के साथ दूसरे पायदान पर है, साथ में राठवा आदिवासी है जो कि 7.2% के साथ दूसरे पायदान पर है, ठीक है। तो ये कॉम्पोजिशन है गुजरात के tribal population का। अब उसके बाद देखें तो देखिए यहाँ डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है, ये पूरा डिस्ट्रीब्यूशन है जो कि गुजरात में है। और यहाँ आप देख सकोगे कि यहीं पर जो tribal population है वो कॉन्सेंट्रेटेड है। ऐसा नहीं सौराष्ट्र के रीजन में नहीं है, यहाँ भी बिल्कुल है, कच्छ में भी बिल्कुल है, मगर इतनी तीव्रता से नहीं है जितनी तीव्रता में north, middle and south Gujarat के जिलों में देखी जाती है। देखिए ये सारे जिले सारे tribal जिले हैं और यहाँ अधिकांश जिले और तालुका वे जनजाति बहुल विस्तार है, जनजाति बहुल जिले व तालुका है, ठीक है। तो ये पूरा इसका एक मानचित्र है जो कि हमें एक आइडिया देगा कि कैसे पूरे गुजरात में ये डिस्ट्रीब्यूट, अ, tribal population है वो हुई है, ठीक है। तो यह सारी चीज़ें थी जो कि आज हमें इस प्रथम बिंदु में देखनी थी। यहाँ से प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू से तो आंकड़े पूछे ही जाते हैं, और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी यहाँ प्रश्न पूछने का जो है पूछा जाए ऐसी शक्यता में लगती है। इसलिए मेंस के परसेप्शन से एक मॉडल क्वेश्चन हमारे सामने है जो कि आपके स्क्रीन के ऊपर है। भारत एवं गुजरात में दरांती कोश यानी कि सिकल सेल बीमारी जो अनुसूचित जनजातियों में अधिक रूप से पाई जाती है, इस मुद्दे को अपने शब्दों में प्रकाशित कीजिए। Discuss issue of sickle cell disease which is prevalent among scheduled tribe population in Gujarat and India in your own words. आपको यह जो मेंस के प्रश्न है इनका सही जवाब देने का प्रयास करना है, जो आपको आपके परीक्षा में उपयोगी साबित हो सकता है। अब यहाँ से दूसरे मुद्दे की शुरुआत हम लोग करेंगे, जो कहता है कि GSLV F10 के द्वारा जो लॉन्च तय किया गया था इसरो ने, वो विफल रहा है। अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट थ्री यहाँ इस रॉकेट के साथ जाने वाला था। ये रॉकेट उस ई ओ एस थ्री को प्लेस करने वाला था। यह सारी योजना जो है वो विफल हो गई है। पूरे मुद्दे को तीन बिंदु में देखेंगे। सबसे प्रथम चर्चा में की हुआ, then after about GSLV and we will go through about E O S two. देखिए यह जो फोटोग्राफ है वो जो विफल हुआ इसकी ही फोटोग्राफ है। The flight was scheduled at five forty three A M on twelfth of August. तो ये लॉन्च पहले की ही ये तस्वीर है, ठीक है। तो देखेंगे वही न्यूज़ से शुरू करेंगे हमारी बात। तीन बिंदु देखने। सबसे प्रथम GSLV यानी कि जियोसिंक्रोनस satellite launch vehicle, ये इसका पहला पूरा नाम है। F ten launched from Sriharikota early on Thursday. Launch failed due to technical snag in upper stage of cryogenic engine. Yes, जो इसरो के द्वारा जो अधिकृत स्टेटमेंट आ रहे हैं और जो जिम्मेदारी उन्होंने ली इस विफलता की, उन्होंने उसमें कहा डिटेल्ड बहुत ही जिम्मेदारी ली और उन्होंने कहा कि भाई जो तीसरा स्टेज था इस GSLV का, उस स्टेज में कुछ टेक्निकल एनोमली देखने को मिली, टेक्निकल स्नैग देखने को मिला, यानी कि कुछ क्षति, और उस क्षति के कारण यह पूरा प्रोजेक्ट जो है वो विफल हो गया। अन्यथा प्रथम स्टेज में चीज़ें जो थी वो सामान्य थी, दूसरे स्टेज में भी चीज़ें जो थी वो सामान्य थी, मगर तीसरे स्टेज में कोई कारणवश, टेक्निकल स्नैग के कारणवश इग्निशन जो होना चाहिए वही नहीं हो पाया था, ऐसा यहाँ इसरो के द्वारा अधिकृत रूप से कहा गया था। तीसरे बिंदु को देखें तो GSLV F ten satellite was carrying E O S three यानी कि earth observation satellite three which was to be placed in geostationary orbit, जिसको जियोस्टेशनरी ऑर्बिट में प्लेस करना था, मगर यह सारी योजना यहाँ विफल हो गई। ये बात रही चर्चा में क्यों है। अब अगर GSLV रॉकेट टेक्नोलॉजी के बारे में देखें, जो एक अपना अपना स्टैटिक माहिती है और महत्वपूर्ण भी रहती है, मेंस के लिए भी रहती है, जो है यह पूरा रिपोर्ट अगर हम डिवाइड कर दे तो प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू का प्रश्न बन जाएगा, उसके लिए भी महत्वपूर्ण है और इंटरव्यू में तो महत्वपूर्ण है ही है। देखेंगे सबसे प्रथम बिंदु कहता है GSLV रॉकेट टेक्नोलॉजी का geosynchronous satellite launch vehicle, yes जो उसका पूरा नाम है, is a 49 metre tall 3 stage rocket. यह एक 50 मीटर ऊंचा और 3 स्टेज यानी कि 3 अलग-अलग फेज में यह कार्य करने वाला रॉकेट है। First stage uses solid fuel या solid propellant, second uses liquid which is a liquid stage, and the third uses indigenously built cryogenic engine and it uses liquid hydrogen and liquid oxygen. देखिए क्रायोजेनिक का मतलब होता है कि जो लिक्विड फ्यूल इस्तेमाल करे, ठीक है, और उसमें भी liquid hydrogen and liquid oxygen जिसे ऑक्सीडाइजर कहते हैं, इनका उपयोग होता है। इनका उपयोग करके, अ, जो है मैन्यूवरिंग जो है वो किया जाता है। ये थर्ड स्टेज है या अपर स्टेज है, मगर यहीं पर खामी रही टेक्निकल और इस खामी की वजह से पूरा मिशन विफल हो गया। और ये जो क्रायोजेनिक इंजन है ये भी भारत की अपने आप की, अ, जो है इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी है और रिवोल्यूशनरी टेक्नोलॉजी है। उसके बाद देखें तो GSLV programme phase 4 will enable the launch of 2 ton class of satellites. Yes, आज जो प्रोग्राम चल रहा है वो फेज 4 है GSLV का, ठीक है। पहले GSLV 1 phase, phase 2 और फेज 3 संपूर्ण हो चुके हैं। आज हम लोग फोर्थ फेज में चल रहे हैं, जो अपने आप में 2 टन तक के यानी कि 2000 किलो तक के सैटेलाइट्स लॉन्च करने की सहूलियत हमें प्रदान करेगा, जिनमें जियो इमेजिंग सैटेलाइट होंगे, नेविगेशन, अ, जो है सैटेलाइट होंगे, जियो सिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट होगा। देखिए यहाँ जो ऑर्बिट होते हैं वो अलग-अलग स्तर के होते हैं। सबसे प्रथम जो है इनिशियल ऑर्बिट होता है जो बहुत ही अर्थ के करीब होता है, फिर बाद में वहाँ से ट्रांसफर ऑर्बिट होता है, फिर उसके बाद ट्रांसफर ऑर्बिट के बाद फाइनल जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट होता है, ठीक है। तो इस तरीके से इनकी लॉन्चिंग होती है। सबसे प्रथम इनिशियल ऑर्बिट से वे जाते हैं ट्रांसफर ऑर्बिट तक और ट्रांसफर ऑर्बिट से मैन्यूवर होकर जाते हैं फाइनल डेस्टिनेशन के ऑर्बिट तक। देखिए कुछ इस प्रकार से जो सैटेलाइट लॉन्च है वो कार्य करता है। ये पृथ्वी है, तो यहाँ से अगर छूटा सैटेलाइट तो सीधा ऊपर ही नहीं चला जाएगा अवकाश में, मगर ये बहुत ही अर्थ के करीब में चक्कर लगाएगा, फिर धीरे धीरे से चक्कर लगा के लगा के वो आगे बढ़ता जाएगा, पृथ्वी से दूर होता जाएगा इन, इन दिस वे, ठीक है। और अंत में वो उनका जो फाइनल डेस्टिनेशन, अ, ऑर्बिट होता है वहाँ वो फ्री हो जाएगा, उसे वहाँ छोड़ दिया जाएगा या रख दिया जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से यह मैन्यूवरिंग किया जाता है।
उसके बाद देखें तो सिग्निफिकेंस आरएसएलवी का भारत के लिए बहुत ही सिग्निफिकेंट है, क्योंकि सबसे प्रथम it helps us to sustain the self reliance in the launching of similar satellite for national requirement including next generation navigational satellite. Yes, एक प्रकार से चाहे वो अर्थ ऑब्जर्वेशन हो, नेविगेशन सैटेलाइट हो, जियो इमेजिनरी हो, सारी चीज़ों के लिए यहाँ एक हमें सेल्फ रिलायंस ही प्रदान करता यह सैटेलाइट प्रोग्राम है। तो अपने आप में भारत के लिए महत्वपूर्ण है। अन्यथा क्या होगा कि अगर भारत को अपना ईओएस लॉन्च करना है तो भारत को किसी भी, अ, जो है राष्ट्र की स्पेस एजेंसी की सेवा का लाभ लेना पड़ेगा, उन्हें पैसे चुकाने पड़ेंगे और वो सेवा वहाँ से खरीदनी पड़ेगी। मगर यहाँ हम लोग सेवा पूरे विश्व को दे रहे हैं, ठीक है। और कॉमर्शियलाइजेशन ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी में भी इसरो जो है वो बहुत ही आगे है। हालांकि ये एक अलग चर्चा का टॉपिक है क्योंकि बहुत ही विस्तृत है, किसी वक्त हमें मौका मिला तो उसके ऊपर भी बात करेंगे, मगर यहाँ संक्षिप्त में हमें यही रेफरेंस लेना है कि सेल्फ रिलायंस ही अचीव करने के लिए GSLV अपने आप में एक माइलस्टोन समान है। Then after communication satellites, yes, communication satellites launch करने के लिए भी GSLV का उपयोग कर सकते हैं। एंड इंटरप्लेनेटरी मिशन, यानी कि अगर मार्स की बात करें, वीनस की बात करें, ठीक है, तो यहाँ हमें PSLV नहीं काम आने वाले हैं, यहाँ हमें मात्र और मात्र हमारे GSLV व्हीकल्स ही काम आने वाले हैं। तो अपने आप में थोड़े महत्वपूर्ण शत प्रतिशत है। Then after under GSLV continuation program, 5 GSLV flights have been planned during 2021 to 24. Yes, देखिए GSLV continuation program यानी कि GSLV का फोर्थ फेज भी कह सकते हैं। They both are one and the same. तो ये इसका टेक्निकल नाम है GSLV continuation program, जो पूर्ण होने वाला था मगर इसे फिर से एक्सटेंड किया गया, कंटिन्यू किया गया, इसलिए इसे कंटिन्यूएशन प्रोग्राम कहते हैं। और इस कंटिन्यूएशन प्रोग्राम को चालू रखने के लिए या GSLV प्रोग्राम को कंटिन्यू करने के लिए कुल इतने, इतनी धनराशि की ज़रूरत है, 2700 करोड़ रुपए की ज़रूरत है, जो कि केंद्र सरकार के द्वारा उनको दिए जाएंगे, उसमें कोई शंका नहीं है, ठीक है। तो इसी के तहत आज GSLV phase 4 चल रहा है, जो, अ, 2000 टन से अधिक सैटेलाइट्स को भी अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचाने के लिए सक्षम है। तो ये बात रही पूरे GSLV रॉकेट प्रोग्राम की या रॉकेट टेक्नोलॉजी की। आज दिन तक हम लोग PSLV के ऊपर ज़्यादा निर्भर थे, प्लस इसरो का जो परफॉर्मेंस है वो PSLV में बहुत ही अच्छा है, इनकम्पेरेबल है। और PSLV में अगर इसरो के प्रदर्शन की बात की जाए तो वो नासा को भी हरा देगा। इतना सफल जो है वो PSLV कार्यक्रम रहा भारत के लिए। मगर GSLV में हम लोग धीरे-धीरे टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहे हैं, सीखते जा रहे हैं ट्रायल एंड एरर मेथड से। तो ये अपने आप में यहाँ जो कल की घटना थी वो फिर से हमें कुछ अच्छी चीज़ें सिखाएगी, ऐसा साइंटिस्टों का मानना है, ऐसा हमारा मानना है। अब हमें अबाउट अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट देखना है, चार पांच बिंदु देखने हैं जो कि अपने आप में महत्वपूर्ण है, जो हमें इस ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट का स्वभाव जानने में मददरूप साबित होंगे। It's an अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जो हमें मालूम है, intended for application in agriculture, forestry, disaster management support etcetera. इतनी जगहों पर इसका काम होता है। एग्रीकल्चर के लिए क्रॉपिंग पैटर्न इत्यादि चीज़ों को देखने के लिए भी यहाँ इनका उपयोग होता है। फॉरेस्टरी, फॉरेस्ट मैपिंग करने के लिए कितना फॉरेस्ट है कितना नहीं है वो जानने के लिए। डिजास्टर मैनेजमेंट यानी कि, अ, एक प्रकार से अलार्म सिस्टम के रूप में यह काम करेगा और जो आने वाले, चाहे वो साइक्लोन हो या चाहे वो कोई भी ऐसी अन्य प्रेडिक्टेबल, अ, नेचुरल डिजास्टर हो, वो उसे प्रेडिक्ट करेगा, हमें चेतावनी देगा। Then after they are satellite equipped with remote sensing technology. Yes, यह एक टेक्नोलॉजी है स्पेस जगत में, रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी, और ये सैटेलाइट इससे लेस रहते हैं, ये हमें याद रखना है। They gather information about Earth's physical, chemical and biological system. Yes, due to this remote sensing technology, they can acquire information about Earth on the basis of their its physical elements, its chemical and biological system as well. ठीक है, तो बहुत ही उपयोगी है और मल्टी यूसेज में भी ये अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट यूज हो सकते हैं। Many Earth observation satellites have been employed on a sun synchronous orbit. Yes, आज सन सिंक्रोनस ऑर्बिट के ऊपर कई सारे सैटेलाइट्स जो है वो कार्यरत है और वहाँ से, अ, जो है अलग-अलग देशों के लिए डेटाज जो है वो देते रहते हैं। पहले ऑब्जर्वेशन करते हैं, फिर उनको डेटा के रूप में कन्वर्ट करके यहाँ भेजते हैं और इन डेटा का एनालिसिस करके पॉलिसीज जो है वो बनाई जाती है। उसके बाद देखें तो several EOS launched by India. Yes, Bharat ने आज दिन तक कई सारे ऐसे अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट्स को लॉन्च किया है। इनमें से कुछ नाम हमारे सामने है। सबसे प्रथम रिसोर्स सेट 2 और 2A, Cartosat 1, 2, 2A, 2B, RISAT 1 and 2, ocean set 2, Sharak and INSAT three D R and three D and E O S one और टू भी इसमें शामिल है। जो GSLV आज ई ओ एस को लेकर जा रहा था वो ई ओ एस 3 था, ठीक है, मगर फिर भी यह विफल हो गया, यह पूरा जो प्रोजेक्ट था, तो इसलिए E O S, E O S 3 को फिर से प्रस्थापित करने के लिए ऑर्बिट में, कक्षा में, अ, जो है नया प्रोजेक्ट यहाँ फिर से लाया जाएगा, नया प्रोजेक्ट फिर से लागू किया जाएगा। ठीक है, तो ये कुछ माहितियाँ थी सेवरल ई ओ एस के बारे में। तो यही सारी चीज़ें थी जो कि आज हमें इस दूसरे मीडिया रिपोर्ट में से देखनी थी। अपने आप में स्पेस सेक्टर जो है वो आज महत्वपूर्ण है और इसमें भी जो इसरो की भूमिका है वो बहुत ही निर्णायक है और वो विश्व की अलग-अलग बड़ी-बड़ी एजेंसियों को कम्पीट कर रही है और उनको एक प्रकार से चुनौती दे रही है। यहाँ से प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से तो यह आंकड़े या अन्य सारी चीज़ें जो है उनके ऊपर प्रश्न तो पूछे ही जा सकते हैं, मगर मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ एक प्रश्न, मॉडल प्रश्न हमने तैयार किया है जो आपकी स्क्रीन के ऊपर है। GSLV रॉकेट टेक्नोलॉजी व उसके महत्व के बारे में विस्तार से बताया। Discuss in detail about GSLV rocket technology and its significance in your own words. तो यहाँ से आप ऐसे प्रश्नों के लेखन की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं जो आपको आपके परीक्षा में बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हो, प्लस आपका प्रदर्शन जो है वो भी बेहतर बने। तो यही सारी चीज़ें थी जो आज हमें देखनी थी। I hope you enjoy the lecture. हम लोग मिलेंगे अगले दिन अगले संपादकीय लेखों के वो अन्य ऐसे महत्वपूर्ण मीडिया रिपोर्ट के अध्ययन व उसके एनालिसिस में। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, देखते रहिए ग्रोथमाउंट UPSC. साथ ही में ग्रोथमाउंट UPSC को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को शेयर कीजिए ताकि जो महत्वाकांक्षी छात्र है उनको घर बैठे अपना जीएस, अपना करंट अफेयर जो है वो बहुत ही अच्छा बना पाए। तो till then stay tuned, stay watching Growthmount UPSC. जय हिंद।